फर्स्ट वर्ड है बिचौलिया। बिचौलिया उसे कहते हैं जो शादी ब्याह के लिए दो पार्टियों को मिलवाता है, यानी लड़का और लड़की के घर वालों को मिलवाता है, लड़का लड़की से बात करवाता है, उसे बिचौलिया कहते हैं। बिचौलिया को English में मैच मेकर कहते हैं। मैच मेकर मीन्स बिचौलिया। वैसे हमारी तरफ कहावत भी है कि बिचौलिया ही मार खाता है, है? अगला वर्ड है सगाई। सगाई को लोग मंगनी भी कहते हैं। इसे English में इंगेजमेंट कहते हैं। इंगेजमेंट मीन्स सगाई या मंगनी। मंगनी के बाद लड़का या लड़की को मंगेतर कहा जाता है। Hindi में तो लड़का लड़की दोनों को मंगेतर ही कहते हैं, लेकिन English में जो मेल होगा यानी जो लड़का होगा उसे फियांसे कहेंगे और जो फीमेल होगी यानी लड़की को फियांसी कहेंगे। शादी या निकाह को English में marriage कहते हैं। marriage मीन्स होता है शादी या निकाह। और शादी करना, इसके लिए तीन वर्ड्स हैं, जैसे मैरी, मैरी मीन्स भी होता है शादी करना, गेट मैरिड इसका मतलब भी है शादी करना, और हाँ टाई द नॉट इसका मतलब भी है शादी करना। आजकल टाई द नॉट ये ज़्यादा यूज़ हो रहा है। शादी के दिन लड़की दुल्हन बनती है। दुल्हन को English में ब्राइड कहते हैं। ब्राइड मीन्स दुल्हन। और लड़का शादी के दिन दूल्हा बनता है। दूल्हे को English में ब्राइड ग्रूम कहते हैं। वैसे ग्रूम मीन्स भी दूल्हा होता है, लेकिन ब्राइड ग्रूम यूज़ करते हैं। वैसे ब्राइड ग्रूम मीन्स दुल्हन दूल्हा भी होता है। फिलहाल दूल्हा को English में ब्राइड ग्रूम कहते हैं। शादी के दिन लड़का जब लड़की के घर जाता है तो उस प्रोसेस को बारात कहते हैं। बारात को English में वेडिंग प्रोसेशन कहते हैं। वेडिंग प्रोसेशन मीन्स बारात। हालांकि मुझे बारात जाना पसंद नहीं। मुझे कोई अगर इनवाइट भी करता है तो मुझे लगता है कि अपने घर पे दावत दे, अपने घर पर खिलाए, दूसरे के घर पर ले जाकर क्यों खिलाए। ऐसा मेरा सोचना है। आपका क्या सोचना है इस पर आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बारात में जो लोग जाते हैं उन्हें बाराती कहते हैं। बाराती को English में वेडिंग गेस्ट कहते हैं। वेडिंग गेस्ट मीन्स बाराती। आपने देखा होगा कुछ बारात में लोग नागिन डांस खूब करते हैं। हाँ, मुझे नागिन डांस देखना बहुत पसंद है, खूब हंसी आती है देखकर। शादी में मंडप सजता है। मंडप को English में कैनोपी कहते हैं। कैनोपी मीन्स मंडप। पंडाल भी बनते हैं। पंडाल को English में माकी कहते हैं। माकी मीन्स पंडाल। अच्छा, हर जगह शादी की रस्में अलग-अलग होती हैं। शादी की रस्मों को English में वेडिंग सेरेमनी कहते हैं। वेडिंग सेरेमनी मीन्स शादी की रस्में। शादी के दिन दूल्हा दुल्हन एक दूसरे को माला पहनाते हैं। माला को English में गार्लैंड कहते हैं। गार्लैंड मीन्स माला। शादी के बाद मंगलसूत्र पहनती हैं औरतें। मंगलसूत्र को English में वेडिंग चेन कहते हैं। वेडिंग चेन मीन्स मंगलसूत्र। और सिंदूर लगाना शुरू कर देते हैं। आपने ये डायलॉग तो सुना ही होगा, दो चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, है ना। उसी सिंदूर की बात हो रही जो शादी के बाद औरतें अपने माथे यानी सर के ऊपर लगाती हैं बालों के बीच में। सिंदूर को English में वर्मिलियन कहते हैं। वर्मिलियन में सिंदूर। शादी के दिन, शादी के वक्त दूल्हा दुल्हन सात फेरे लेते हैं और वचन निभाने की बात करते हैं, सातों जन्म साथ रहने की बात करते हैं। सात फेरे को English में सेवन वोज कहेंगे। सेवन वोज मीन्स सात फेरे, और सात फेरे लेते वक्त सात वचन की बात होती है। सात वचन को English में सेवन वर्ड्स कहते हैं। सेवन वर्ड्स में सात वचन। अच्छा हाँ, जूता चुराई की रस्म भी होती है, है ना। जब दूल्हा मड़वे में जाता है तो उसके जूते की चुराई हो जाती है, सालियाँ चोरी कर लेती हैं, यानी दुल्हन की जो बहन है वो जूते की चुराई कर लेती हैं, दूल्हे का जो जूता होता है उसे चोरी कर लेती हैं और कहती हैं इसके बदले हमें नेक दें, यानी पैसे दें या जो भी गिफ्ट्स वगैरह हैं। जूता चुराई की रस्म को English में शूज़ स्टीलिंग सेरेमनी कहते हैं। शूज़ स्टीलिंग सेरेमनी। मुझे लगता है दुनिया में यही एक ऐसी चोरी है जिसके पकड़े जाने पे आपको जेल या कोई और सज़ा नहीं होती, बल्कि और पैसा भी मिलता है। अजीब बला है, अजीब रस्म है। हालांकि ये रस्म मुझे बाउंस करती है फिलहाल। भाई मनाते हैं, रस्म है तो मनाते हैं हंसी खुशी लोग। नेक्स्ट वर्ड है साला या साली। दुल्हन का जो भाई है वो साला कहलाता है, दुल्हन की जो बहन है वो साली कहलाती है। याद रहे यहाँ हम रिश्तों की बात कर रहे हैं, गाली की बात नहीं कर रहे। वैसे भी गाली देना बहुत बुरी बात है, चाहे आप साला साली कहकर किसी को गाली दें या किसी और शब्दों का प्रयोग करें, गाली देना बहुत ही बुरा काम है, बुरी बात है, इससे आप बचें। फिलहाल साला को English में ब्रदर इन लॉ कहते हैं। ब्रदर इन लॉ में साला, और साली को English में सिस्टर इन लॉ कहते हैं। सिस्टर इन लॉ में साली। और कन्यादान करना, कन्यादान करना को English में गिव अवे कहते हैं। गिव अवे मीन्स कन्यादान करना। अब ये शब्द कितना सही है और इसका अर्थ क्या निकलता है ये अलग बहस का मुद्दा है, इस पर फिर कभी डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट वर्ड है सास। दूल्हे के लिए दुल्हन की माँ सास है, दुल्हन के लिए दूल्हे की माँ सास है। सास को English में मदर इन लॉ कहते हैं। मदर इन लॉ मीन्स सास, और ससुर को father in law, father in law means ससुर। और जमाई, जमाई को English में सन इन लॉ कहते हैं, जिसे दामाद कहा जाता है। और अगर दामाद अपनी ससुराल में ही रहने लगे तो ऐसे दामाद को तो घर जमाई कहते हैं। और पता नहीं कैसे लोग घर जमाई बन जाते हैं, अजीब सा है, लेकिन हो सकता है मजबूरी भी हो, कुछ भी वजह हो सकती है। घर जमाई को English में रेजिडेंट सन इन लॉ कहते हैं। Resident son in law means घर जमाई। और बहू को English में डॉटर इन लॉ कहते हैं। डॉटर इन लॉ मीन्स बहू। वो अलग बात है कि लोग बहू को बहू ही समझ लें, बड़ी बात है, बेटी समझना तो दूर की बात है। फिर भी कुछ घरों में बहुत ही अच्छे से रेस्पेक्ट के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ शादी के बाद लड़कियां रहती हैं और रहना भी चाहिए। ऊपर वाला करे सभी लड़कियां शादी के बाद खुश रहें, खुशहाल रहें। ससुराल की बात करें, ससुराल को English में इन लॉज हाउस कहते हैं। इन लॉज हाउस में ससुराल, और ससुराल वाले इन्हें इन लॉज कहते हैं। इन लॉज यानी ससुराल वाले। वैसे तो जहाँ पे ससुराल होती है वहाँ का पूरा गांव ही ससुराल वाला कहलाता है, तो इन्हें कहेंगे इन लॉज। और मायका, जहाँ लड़की का घर होता है, मायका को English में मैटरनल हाउस कहते हैं। मैटरनल हाउस मीन्स मायका। दुल्हन की विदाई जिसमें होती है उसे डोली कहते हैं। डोली पे खूब गाने आपने सुने होंगे, चलो ना डोली उठाओ कहार, ऐसे ढेरों गाने सुने होंगे। वैसे डोली को हमारे यहाँ पालकी भी कहा जाता है, इसे English में पैलंकिन कहते हैं। पैलंकिन मीन्स पालकी। यहाँ पे दोस्तों हम आपको बता दें, Hindi के पालकी शब्द से ही English का पैलंकिन वर्ड बना हुआ है।
और विदाई होती है लड़की की, इसे English में फेयरवेल कहते हैं। फेयरवेल मीन्स विदाई। ये वर्ड तो आपने सुना होगा स्कूल कॉलेज में, हाई स्कूल, इंटर या फिर ग्रेजुएशन के बाद जब आपकी विदाई होती है तो फेयरवेल पार्टी होती है। और सुहाग रात यानी शादी वाली रात को सुहाग रात कहते हैं, जिसे English में नप्शल नाइट कहते हैं। प्रोनाउंसिएशन ध्यान दीजिएगा दोस्तों, न्यूपिटल नहीं, नप्शल नाइट। हालांकि कुछ लोग सुहाग रात को फर्स्ट नाइट या मिड नाइट या कुछ ऐसे और भी बोलते हैं। करेक्ट वर्ड है नप्शल नाइट, इसका मतलब है सुहाग रात। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो please write down your feedback in comment section. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। शुक्रिया दोस्तों।